तो जैसे न मैं यहां पर कांदी वली में ठाकुर कॉंप्लेक्स तो उस दिन में नीचे आई थी वहां पर बहुत सारी बीड देखी वहां पर मैंने तो मुझे लगा इतनी सारी लाइन क्यों लगी हुई है और फिर बहुत सारे लोग बैठ के कुछ वही लिख रहे था ऐसे ना बहुत बीड थी तो मैंने जाके एक लेडी को पुछा कि आप लगा के खड़े हो और इतना इतनी विड क्यों थो उन्होंने बताया कि हमारे गुरुजी और उनके दर्शन करने के लिए तो मैंने ऐसे देखा बैनर लेकिन इतना द्यान नहीं दिया क्योंकि हमारे मायन में गुरुजी मतलब वो सब साधु संज जैसे होएंगे तो थोड अब बैठ के राम नाम वही लिखते रहते थे तो भी मैंने कभी पूछा नहीं लेकिन जब अभी गणपती का उस्व था था तो उन्होंने जब हम गणपती बापा की आर्ती कर रहे थे तो मेरे मंदिर के उपर बापू की राम नाम की वही रखी और बापू का फोटो था और आर्ती कर रहे थे तो जब यह सब हो गया तो बाद में मैंने उनको पूछा तभी उन्होंने बताया कि यह जो है ना तो मेरे एक मराथी फ्रेंड है वो मुझे लेके गया था और मुझे भी बहुत सारे अनुबह हुए है तो इतना मैंने सुना था लेकिन बाद में भी इतना ध्यान नहीं दिया मुझे लगा यह रिटार अडमी अभी फ्री है तो बैट के राम नम लिखते होंगे बाद में वापिस छे महीने के बाद जब मेरे जीजा जी अमेरिका गए अमेरिका में उनकी बेती और दामाद दोनों डॉक्टर है वहां पे वो दोनों गए थे एकदम से दर गई अभी मैं पूरे घर में प्रेयर कर रही हूं और अच्छा नक्स से तभी मुझे ना वो बापु का जो मंदीर के उपर राम नम वही का फोटो रखा था वो एकदम मेरे सामने आ गया और मैंने प्रातना की कि आपका नाम भी मालूम नहीं है आप कौन हो व अच्छे से हो जाए बस इतनी प्रातना की अभी मुझे वह भी मालूम नहीं है कि मैं पाच राम नम की वही लाओंगी कहां से क्योंकि मुझे कहां पर है कैसे उपास में होती है उनका कैसे सब चलते कुछ मालूम नहीं था जब इंद्या होंगी जिजा जी को मिलूंगी इसनी बेचे नहीं है क्योंकि मैं इतने दूर हूँ और उनका ऑपरेशन यहां पर है और मेरे जिजा जी मतलब मेरे पैरंट्स ही है उनके साथी में रही हूँ मुझे पढ़ाया लिकाया साधी की सब कुछ मेरा उन्होंनी किया था तो ऐसे करके सुबह मैंने मननेत ली कि अनके घरब में पूर्ची वाले को फोटो रखा है तो मैंने बोला हैर सुबश में मुच्ची वाले को जुन रही हूँ अभी ऊसनी बोला जैसे बोला न तो बाद में ऊसने मुझे वहारा के प्रमुक के उनका नंबर दिया फिर मेने उनसे बात की तो उन्होंने मुझे और बाद में उन्होंने बोला कि मैं पाच नाम नाम की वही तुझे देती हूँ और मेरी नेबर के हस्बन और कैंदर परमुक हमारे दोने एखी बी ऑफिस में काम करते हैं तो जब भो खाना-खाने गर पे गए तो विसस नायक ने उनको बुक्स दी और जैसे मेरे neighbor सामको पाच बचे घर पे आये, तो मेरे घर पे वो पाच नम, राम नम की वही आ गई, मतलब उस दिन से बापो हमारे घर में है, जैसे सुबह मैंने प्रातना की कि मुझे भूक चाहिए और सामको पाच बचे वापीस घर में भूक आ जाना, इससे बड़ा अन मैं जाती है, और जब भी थेस्दे में जाती हूं तो हम दोने का टसन होता है, कि अभी तो थेस्दे वहां पे चली तो भी यह छोड़ना बढ़े गा, तो वहां पे चली है, बार यह होगा, ऐसे ऐसे करके जब मैं जाती दी, तब मेरे अज़मन और उम दोनों के बिजने, बहुत सी ऐसे बातों के लेके फिर वो आते दे नहीं आते ऐसे ऐसे करके जब मैं फॉलो करने लगी बाद में यह बताएंगी कि वो कैसे आये अर्यूम मैं चेतन सी कोसंभया जैसे मेरी वाइफ ने बता है अब बाफु बार में एक्स्पियेंस वो मैं कंटिनुवी कर रहा हूं कि जैसे मैं बाफु बस कैसे आया तो मेरी वाइफ तो फॉलो कर रही थी तीन महेने से उसका अनुपर उसने बताया है अब करते दे थे तो मैं है एंज लिए जाना है और जब यसको जाना तो छोड़ पार चोड़के आ जाता था लेकिन वैसे करते करते नहीं महें निकल गया काफी जन्हों में वजे कुसिस भी कि करते अंदर आये बात करिये तो मैंने थोड़ा बात करके मैं मुझे कुछ confident नहीं था तो मैं इसलिए अंदर जाता नहीं था जब एक ऐसे टाइम आया के जब मेरे बेटे को स्कूल में इसको प्रमूट करने के लिए उसको स्कूल 12 में नहीं कर रही थी तो हम लोग थोड़े से घर में टूटल डिस्टर्ब के कैसे करें क्या करें अभी इसका एक साल बिगड़ी जाएगा और एक मामूली से हलका सा दो मार्क्स के लिए इसको प्रमूट नहीं कर रहे थे तो मेरी वाइफ वस वरी डिस्टर्ब एंड वी वाल डिस्टर्ब तो हम लोग बापू को प्रेय कर रहे थे हर्यों जैसे उन्होंने बताया कि मेरे बेटों को 12 में जाना था और स्कूल में कुछ प्रब्लम हो गई थ तो हम घर का माहौल बहुत ही टेंस में था और उसी दिन मेरे अजबन को ट्रेनिंग भी थी तो घर पे नहीं रहे थे और मुझे दूसरे दिन सुबर टीचर को मिलने जाना था तो हम लोग इतने टेंशन में थे कि मैं अकली जाके टीचर से क्या बाइत करूंगी क्या होगा कैसे नहीं और मुझे में पूरी रात बापु को ना ओम मने शामा थे डाता स्री अनी रुद्दय नमो का जाप कर रही थी और पूरी रात इतनी टेंशन में थी कि बापु राया कुछ ऐसा हो जाए और सामने से टीचर का फोन आए कि मेडम आपको आने की जरुवत नहीं औ आपका काम हो गया और बस पूरी राद सुई नहीं और वही जाप सुपा हुथके मेरा अजबन तो आफिस चले गए और में वही टेंशन में ना दोके प्रेयर कर रहे थी और स्कूल में जाने की तैयर ही कर रहे थी और तब भी मेरा हाथ में अगर बती है और मैं जब कि प्रेयर कर रहे थो इसे अतने हमें असुव बेहने लगे ज生姚ीए और तब ही अपर आपको पास आठा नहीं। आप कोन हूं में जानता नहीं। लेकिन आज मैंने एक प्रात्ना की कि मेरे बेते का ये काम जो हो जाए तो मैं भी आपको फॉलो करने लगूगा। और जब मैंने ये बात उनको सुना ही तो वह भी वहाँ पर रोने लगे हम दोने इतने कृतब नहीं हो गए ना। और तपसे लेके आग तक हम बापू के बापु परिवर में है और बापु राए जयसे मेरे वायफ ने मेल भताई के मृव म सब्सक्राइए तरही अबंफ止 मेरे वहरमे रोग जी को सब्सक्राइख एक प्रकारेश नता मेरे बैटे का सबस्यों छु만 है वह पापू आप अरमन कि जैसे मैं बापू फॉलो कर रहा था कुछ 15-20 दून हो था और मसकत में एक काफी बड़ा फ्लड आ गया जैसे उसका उसको कहते गोनु का नाम से दिया था तो हम लोग जहां रहते तो बिलिंग में वह इदिया पूरा पानी भर गया पुरा फ्लड हो गया और काफी सारी हमा बैस तो नहीं कि लिकिन वह पर गूपकर बैठ गई गाडी और जब वह गाड़ी बैठ गया तो मैं तो बबबब भापू के पास गया नीचे तो वा पूरा ने गाडी में पूरा तो और उसमें मेरे गाडी के इंसुन्स पेपर भी से बिलिंग वाले बोले थे कि अगर पापको पैसा मिलए कहने, तो काफी जनको गारीमेलब अ रहता, उनको नहीं data उनको नहीं data harina, तो उनका पिपर गष्ता... मेरेध Wheel टाष्क पैक एट्बर आपको पैसा मेल है.. तो मुझे पैसा मेल चैक उनको पब पूरा पूरा किछड में था तो कुछ देख नहीं सेते कि इला था तो मैंनो पेपर लेकर घर पर आया उपर आके रखा इतने मेरे बॉस का फोना के चेतन अगर में मेरे बॉस दुबे में तो एम जनल में तो उन्होंने बता है कि आप फैमिली लेकर दुबाय जाओ तो इस टोटल डाक और रहने का मुख्किल हो गया था इस वास समर गर्मी वो थी तो मैंने वह ठीक है तो मैंने फिर मेरे बस गाड़ी भी नहीं अब तो हमारी कंभी के कॉंटेक्स से जो रेंटे कर दे उससे मैंने कॉंटेक्ट किया तो उसे बोला मुझे मेरे पस सिर्फ एक ह गाड़ी है अगर आप एक अभी आ जाता हो तो मैं गाड़ी दे सकता हूं तो जब मैं अपने बापू परिवार के एक हमारे बापू बगते उनको ने फोन किया क्या मुझे वह लेके जाई है मुझे गाड़ी ले नहीं रेंटे कर तो मैं वह जो गया तो तो वहां देखा 20-25 लोग खड़े एक गाड़ी के लिए तो आदमी ने बोले दो मिट आते तो मैं अपको गाड़ी नहीं देता था तो मैं गाड़ी ले ले लिए रेंटे कार और लेकर के फि मैं घर पर आया फैमिली को बोले चो जीतना को पैक कर लो हम लोग नेक्स दिस अबे दुबाई चले आते तो मैं दुबाई चले गाए फैमिली को लेकर मेरी फैमिली वह भी हैपिली स्टेंग इन वरी गूर्टेल कमनी प्रोइट किया था एंड वर एंजॉइं मैं तीन देन के बाद वापीस मसकत आया क्यूंकि मैं मसकत का इंचात था तो मुझे मेरा रिस्पॉंसिबि अगर हटा के देखा मैंने तो उसमें मैंने जब फीपर खूर के दीखा तो उसमें लिखा है स्ट्रॉम इंड फ्लर्ड कवर्ड है मेरा तो मैं वहां पे मेरा आधा जान मनलब वहां आ आ गया कर दो ठीक है कुछ तो पैसा मेरे गाड़ी के इसके पहले मैं बोलना चाता हू 1,900 रियाल मैसिम एक मुझे दे रहा था जो के काफी ठीक है रिजनबल है 1,900 रिजनबल है 1,900 रिजनबल पर मैंने सोचा के थोड़ा मैं अच्छा मिल जासे कर रहे थे इसमें में जो फ्लर्ड आया तो मेरी गाड़ी बह गई इसमें मैं लॉस हो गई तो अच्छा फिर यह कोई बात नहीं मैं तीन देन बाद आता हूं तीन देन बाद में जब गया है वापे तो उन्होंने बोला के सोड़ी सर आम आपकी गाड़ी नौट रिपरेवल और इस टोटल लॉस तो मेरे दिल में अच्छा हो गया कि अभी तो मुझे पहले 1,900 मिल रहा था अभी साइथ 500 600 रियाल मिलेगा तो चलो ठीक है जो भी है चलो मिले ले लेंगे तो बोले सर विल वकाउट था कम्बंसेशन जोब को देना है वाएं देन विल लेट यू तो मैं आप कल आ जाईए तो मैं ठीक में कल गया नेक्स जे तो जाके बोला तो उसने बता है मुझे के सर आफर तिं 3200 रियाल तो मैं अंदर से इतना मलब खुस हो गया है वाला रहा है तो बड़ी एमांट है मैं डबल अलमस्ट डबल एमांट है और एक्स्पेक्टेट तो मैंने फी और सोड़ा सा स्मार्टनेस बताने के लिए लिए तो लोग प्लीज रहा हो जाबद दीजिए तो ने ने इस मैक्सिम कें गीव तो मैंने वहला बस मुझे चेक देदे मार जाके डांस करोंगा अब अबित हो तो फिर उसने मुझे वहला ठीका वेट करें आपको चेक देता हूं अब एक चेक ओफ 3200 तो यह ब एक देखो एक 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 श्पियंस है के और उसके बाद मैंने एक नई ग अएक शूब दो खुश्भ और काई जूडा दाम सफरां कि इस तो मिगव नहीं लीडिंगा टुछां की तियों नारी जालो जांदौन जालो मिंद फ़ित फूआ हैं में वहत्भट माकती रहन आदे आप दी